हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो हमारा फेसबुक का पेज होता है उसका नेम जो है हम कैसे चेंज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में जो है हम इसकी पूरी प्रक्रिया के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, कोई भी सवाल रहता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं और चैनल हमारा अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए बिना समय गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे जो है आपको फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जो है आपको करना क्या है कि यहाँ पे जो है हमको अपने फेसबुक पेज पे जाना पड़ेगा। उस पे जाने के लिए जो है आपको यहाँ पे फ़ोटो आपकी प्रोफाइल की दिखाई दे रही होगी, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जो यहाँ पे तीन लाइनें दिखाई दे रही हैं, इस पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद जिस पेज का आप नाम चेंज करना चाहते हैं उसको सेलेक्ट कर लेना है। तो हमारा जो फेसबुक है पेज है ये B R S C T F C, इसका नाम जो है मैं बदलना चाहता हूँ, तो इसको जो है मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद जो है आपको करना क्या है कि इसके जो है आपको सेटिंग पे जाना पड़ेगा। सेटिंग पे जाने के लिए यहाँ पे आपको सिंपल ऊपर की तरफ जो फ़ोटो लगी हुई है, लोगो लगा हुआ है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है नीचे की तरफ आना पड़ेगा आपको थोड़ी सा। तो चलिए हम थोड़ी सा नीचे की तरफ आ जाते हैं। यहाँ पे प्राइवेसी, सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन जो है देखने को मिलता है, इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो है आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। चलिए जो हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद जो है आपको थोड़ी सा नीचे की तरफ आना पड़ेगा। तो हम जो यहाँ पे नीचे की तरफ आते हैं और यहाँ पे जो है आपको पेज सेटअप का ऑप्शन जो है देखने को मिलता है, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो नाम है वो यहाँ पे लिखा हुआ है और इसी के जस्ट बगल में यहाँ पे व्यू का ऑप्शन जो है देखने को मिलता है, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है नाम चेंज करने को मिल रहा है। अगर आप कंप्यूटर में इसको ओपन करेंगे ना तो वहाँ पे जो है बगल में एडिट का ऑप्शन जो है देखने को मिलता है, तो उस एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करिएगा। ठीक है, कंप्यूटर में करेंगे तो वहाँ पे थोड़ी सा लेआउट अलग रहता है। तो उसमें क्या करना है कि आप सिंपल कंप्यूटर में जो है सर्च करिएगा, पेज सेटअप लिख कर सर्च करेंगे तो ये सब ऑप्शन जो है आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो है जो नाम हमको बदलना है यहाँ पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे जो भी आप नाम रखना चाहते हैं, जैसे कि बी आर एस में कर देता हूँ और यहाँ पे एफ सी कर देता हूँ। ठीक है, और यहाँ पे जो आपका नियम है साठ दिन के बाद ही जो है हम दोबारा अपने पेज का नाम जो है चेंज कर पाएंगे। तो ये सब चीज़ें जो है आपको पहले से ही पता ही होगी। फिर उसके बाद जो है रिव्यू चेंज का ऑप्शन जो है देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है पूछेगा पासवर्ड, तो आप अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड जो है यहाँ पे लिख कर और सेव वाले ऑप्शन, सेव चेंज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। तो चलिए जो मैं अपना पासवर्ड लिख देता हूँ।
तो दोस्तों हमने जो है यहाँ पे पासवर्ड लिख दिया है। उसके बाद जो है सेम सेव चेंज का ऑप्शन जो है देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है
दोस्तों यहाँ पे जो है हमने सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिया है। अभी भी जो है हमारा नाम यहाँ पे चेंज नहीं हुआ है। अब इसलिए नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पे जो है आपको करना क्या है कि बैक आ जाइए, क्योंकि यहाँ पे रिफ़्रेश नहीं हुआ है पेज हमारा। तो यहाँ पे जो है फिर से पेज सेटअप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। ठीक है, सॉरी यहाँ पे पेज सेटअप पे क्लिक करना था, यहाँ पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं कि हमारा जो नाम है वो चेंज हो चुका है। तो कुल मिलाकर इस तरीके से जो है आप फेसबुक पेज का अपने नाम, Facebook पेज का नाम चेंज कर सकते हैं, बदल सकते हैं। इस वीडियो में केवल इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा।